congress के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के घर पर आयकर विभाग की छापेमारी के दौरान अब तक कुल तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए कैश मिल चुका है। यह किसी भी विभाग द्वारा की गई अब तक सबसे बड़ी कैश की जब्ती है। हालात ये है कि नोट गिनते गिनते इंसान ही नहीं बल्कि मशीनें भी थक गई। आयकर विभाग का मानना है कि बेहिसाब पैसे का पूरा भंडार धीरज साहू और उनसे जुड़े हुए व्यापारिक समूह, वितरकों और अन्य लोगों द्वारा देसी शराब की नकद बिक्री से अर्जित किया गया है। यह देश में की गई अब तक की सबसे बड़ी कैश जब्ती मानी जा रही है। हालांकि यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि साहू के घर से कितनी नकदी और कितने दस्तावेज बरामद हुए हैं। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि दो गहने से भरे ज्वेलरी के बैग भी वहां से बरामद हुए हैं। अब आयकर विभाग उन अधिकारियों और अन्य कर्मचारियों के बयान भी दर्ज कर रहा है जो तलाशी अभियान के दौरान उन जगहों पर मौजूद थे। आयकर विभाग जल्द ही कंपनी के मुख्य प्रमोटरों के बयान भी दर्ज करने के लिए समन जारी कर सकता है। इतने बड़े कैश का भंडार मिलने के बाद congress ने अपने ही नेता से दरकिनार कर लिया है। congress नेताओं के भी बयान आ रहे हैं कि यह धीरज साहू का निजी मामला है, उन्होंने किस तरह से ये धन अर्जित किया है इसके बारे में उनसे ही सवाल पूछा जाए। लेकिन भाजपा congress को इस मामले में छोड़ने वाली कहा है। भाजपा द्वारा लगातार ये सवाल पूछा जा रहा है कि धीरज साहू किसके एटीएम थे। अब आपके मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि अगर इतना सारा कैश मिला है तो यह काला धन है। अब इन सभी नोटों की जब्ती हो जाएगी और इसे सरकार के खजाने में जमा किया जाएगा। लेकिन हम आपको बता दें कि कैश हमेशा काला धन नहीं होता है, क्योंकि अधिकतर मामले में काले धन का कारोबार नकदी में होता है। लेकिन बहुत से लोग या कारोबारी घर में काफी कैश रखते हैं, इसमें हैरानी की कोई बात नहीं है। अगर आपके घर आयकर विभाग की छापेमारी में बहुत कैश मिलता है तो सबसे पहले आपको उस पैसे का वाजिब जवाब बताना होगा और ये बताना होगा कि ये पैसे आपने किस सोर्स से जमा किए हैं। अगर आप इसे बताने में विफल रहते हैं तो इनकम टैक्स इसे जब्त कर लेगी और आपको एक सौ सैंतीस प्रतिशत तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। यही बात जो कैश कांग्रेसी सांसद धीरज साहू के ठिकाने से बरामद हुई है उससे साठ फीसदी टैक्स काटकर धीरज साहू को लौटाया जा सकता है। लेकिन इसके लिए उन्हें साबित करना होगा कि उन्होंने इसे टैक्स ना भरकर अर्जित किया है। अगर वे ऐसा करने में साबित होते हैं तो उन्हें साठ फीसदी टैक्स काटकर ये पैसा लौटाया जा सकता है। लेकिन अगर ये धीरज साहू साबित नहीं कर पाते हैं तो जाहिर सी बात है कि ये कैश अवैध रूप से जुटाया गया है। ऐसा करने पर इनकम टैक्स उन पर आपराधिक धाराओं के तहत मुकदमा भी दर्ज करेगी और सारा पैसा भी जब्त कर लेगी। बने रहिए Mobile News 24 पर ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखते रहने के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।